हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। बसंत पंचमी की शुभकामनाएँ my soul family, my viewers, my subscribers. आप लोग स्वस्थ रहे, मस्त रहे और लाइफ में आगे बढ़ते जाएँ और जितना हो सके खुद का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाएँ और माँ सरस्वती की कृपा से आप अपने ज्ञान को भी बढ़ाएँ, जिससे आपके लाइफ में, हम सब के लाइफ में सुख, शांति, समृद्धि आए और हम सब स्वस्थ रहे, मस्त रहे और पूरी सोल फैमिली के साथ लाइफ में आगे बढ़ते रहें। तो चलिए डियर, ये जो वीडियो लेकर आई हूँ इस वक्त मॉर्निंग की वीडियो है, ये मैं देखना चाहती हूँ कि आपके पार्टनर की Current Energy क्या है और आपके पार्टनर ने क्या आपको रात में मिस किया और आपके, आपको लेकर उनके क्या थॉट्स हैं, क्या वो चाहते हैं, उनकी दिल की क्या आरजू है, क्या वो आपसे कहना चाहते हैं। जो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है, जो बात कर रहे हैं उनके लिए भी है डियर। तो ये कलेक्टिव रीडिंग है, ये ऑल साइन के लिए, ये मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो को पॉजिटिव होकर सुनिए और ध्यान से अपने ऊपर फोकस कर कर इस वीडियो को देखिए और अपना इंट्यूशन को फॉलो कीजिए। राधे कृष्ण का नाम लीजिए, शिव शक्ति को बैलेंस कीजिए, लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। माँ सरस्वती की कृपा हम सब पर यूँ ही बनी रहे। ज्ञान प्राप्त कीजिए, लाइफ में खुशियां पाइए। और डियर, यहाँ आपके पार्टनर की मैं एनर्जी देखना चाहूंगी कि आपके लिए सच में कितना प्यार आपसे करते हैं, क्या उनकी करंट फीलिंग्स है, क्या आपको लेकर वो पूरी रात सोच रहे थे और उनका एक्शन क्या होगा आपको लेकर। तो चलिए वीडियो को पॉजिटिव होकर सुनिए और ध्यान से सुनिए, ठीक है डियर। एंजल्स गाइड कीजिएगा। जय कृष्ण गोविंद राधे कृष्ण राधे कृष्ण, जय माँ शारदे। आपकी कृपा दृष्टि हम सब पर बनी रहे। ज्ञान की देवी माँ शारदे, कहाँ तू बीना बजा रही है, किसी मंजू ज्ञान से तू जग को लुभा रही है, किसी भाव में भवानी तू मग्न हो रही है। माँ शारदे कहाँ तू बीना बजा रही है। माँ की कृपा हम सब पर यूं ही बनी रहे। जय माँ शारदे, जय माँ शारदे। चलिए मेरे सोल फैमिली, मेरे व्यूवर्स, मेरे सब्सक्राइबर्स, आप लोग पॉजिटिव रहें और इस वीडियो को ध्यान से देखें और सुने, अपने इंट्यूशन को फॉलो करें, जितना हो सके आप पॉजिटिव रहें। तो चलिए देखती हूँ आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स क्या है Current Energy में और पूरी रात की एनर्जी क्या थी। स्टक बुझा रहे डीलर, स्टक हैं, स्टक क्यों स्टक हैं आपके पार्टनर? पूछते हैं यूनिवर्स से। ओ heart to heart conversation, O M G, आप लोग एक दूसरे से मिल भी रहे हो डियर। आज बहुत लोगों की कांटेक्ट हो रही है, Current Energy में ये भी आ रही है डियर। आप दोनों एक दूसरे से मिल रहे हो, कांटेक्ट कर रहे हो, बात कर रहे हो। ये पूरी रात की भी प्लानिंग थी और मॉर्निंग में उठकर आपके पार्टनर ने आपको शायद कॉल भी किया है डियर। <clears throat> बहुत खूबसूरत एनर्जी आई आपको लेकर, बहुत मिस कर रहे थे पूरी रात डियर, <clears throat> बहुत मिस कर रहे थे आपके पार्टनर।
देखिए, आपके पर्सन अंदर से टूटा हुआ फील तो कर रहे डियर, आपके बिना तो जिंदगी इनकी अधूरी है और ये आपको बहुत फील कर रहे थे, पूरी रात मिस किया इन्होंने, ठीक है। हाँ, आपने उन्हें सेल्फिश बोला, ठीक है, आप उनको बहुत कुछ बोला, ठीक है, गुस्से में झगड़ा भी किया, उन बातों को याद कर कर थोड़ी सी नाराजगी होती थी, लेकिन फिर वो खुश हो जाते हैं डियर कि कम से कम आप उन पर हक तो जताते थे, आज तो कोई उनके पास नहीं है। लेकिन आने वाले टाइम में बहुत ही जल्दी आप लोग के लाइफ में परिवर्तन हो रहा है डियर। इनके विचार, इनके भाव में परिवर्तन मैं देख रही हूँ डियर। बहुत ही फील कर रहे हैं डियर आपको, पूरी रात आपको फील किया है, कंट्रोल भी किया आपके पार्टनर ने। देखिए डियर, यहाँ किसी के पार्टनर स्पिरिचुअल हो रहे हैं, ठीक है, हो सकता है वो मेडिटेशन कर रहे हो, फिटनेस पे ध्यान दे रहे हो, हीलिंग उनकी हो रही हो। किसी के पार्टनर को मैं देख रही हूँ कि हो सकता है एक लंबी सांस लेकर नाक पर उंगली रखने का आदत है ना डियर, ऐसे कर कर नाक पर ऐसे करते हैं, ऐसे कर कर किसी के पार्टनर ऐसे भी करते हैं शायद, नाक पर ईगो से नाक पर उंगली रखकर नाक पर लंबी सांस लेना, किसी के पार्टनर की ये एनर्जी ऐसा कोई करते हैं डियर। ईगो, नोज पर उंगली रखना, लंबी सांस लेना, किसी के पार्टनर की ये ऐसी भी एनर्जी है, इनका आदत है ऐसा करना। देखिए डियर, कुछ एज गैप दिख रहा है मुझे, क्यों एज गैप भी है आप लोग में, आप या आपके पार्टनर में एज गैप है, ठीक है। लेकिन कुछ लोग हैं डियर, ठीक है, आपके आसपास और आपके पार्टनर के आसपास, उनके लाइफ में या उनके सर्किल में कोई है जो आप दोनों को एक दूसरे से मिलने देना नहीं चाह रहा है, लेकिन ये आपके पार्टनर ने पूरी रात एक स्ट्रॉन्ग एनर्जी फील की है आपको लेकर डियर, और दिल से वो चाह रहे हैं आपकी तरफ बढ़ना है, रीयूनियन करना है। आपको उन्होंने बहुत ज्यादा फील किया है, पूरी रात को बहुत फील किया है, और ये स्टक भी हो गए हैं डियर कि नहीं मैं अब तुम्हारे बिना जी नहीं सकता। देखिए डियर, यहाँ विश्वास आप और दोनों को इस विश्वास में थोड़ी सी आपको बढ़ानी होगी, क्योंकि देखो एक दूसरे से गलती तो हुई है, आपने कुछ अशब्द बोला है और उन्होंने आपसे चीट किया है, लेकिन कहीं ना कहीं ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है डियर, ठीक है, ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। गलतियों का एहसास होता है, आप दोनों एक दूसरे को महसूस भी कर रहे हो, लेकिन आप दिल से प्रेयर कर रहे हो और आपके पार्टनर भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं न्यू बिगिनिंग के लिए डियर। दोनों का यहाँ देख रही हूँ, दोनों यहाँ पे देखा ना डियर, अनकंडीशनल, दोनों एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हो। पूरी रात आपने, आपने भी इमेजिन किया है, कुछ आपकी भी पूरी रात की एनर्जी थी और आपके पार्टनर की भी एनर्जी थी, कहीं ना कहीं कुछ ऐसे अट्रैक्शन आपको भी हो रहे थे डियर रात में आपके पार्टनर को लेकर, तो यहाँ आप दोनों मिरर कर रहे थे।
आपको भी उनकी ज़रूरत हो रही है, आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप भी नहीं सो पा रहे हो और वो भी नहीं सो पा रहे हैं डियर। देखिए कैंडल कैसे आवाज़ हो रहा है, दर्द कितना है। थका हुआ, हारा हुआ ये इंसान अपने आप को समझ रहे हैं डियर, कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। फीलिंग्स को दबाना भी है, शेयर भी नहीं करना है, आपसे छुपाना भी है, लेकिन आसपास कोई ऐसे इनके साथ नहीं है डियर कि अपनी दिल की बात ये किसी को शेयर कर सके। प्यार बहुत है, अभी टूटा हुआ फील कर रहे हैं, इमेजन आपको बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। आपके पार्टनर, किसी के पार्टनर रात में बहुत रोए भी है डियर, किसी के पार्टनर बहुत रोए हैं, बहुत अपसेट रहे हैं, नींद नहीं आती है रोने से, हेडेक भी हो रहा है आपके पर्सन को, और ये रीयूनियन चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं डियर। उनका अगला कदम है डियर कि आपसे मिलना है और आपसे बात करना है। ये हिम्मत जुटा रहे हैं, कदम बढ़ा रहे हैं, लेकिन अभी भी ये सोच समझ रहे डियर। आज बहुत लोग का कॉल मैसेज आने वाला है, कुछ लोग आज मुलाकात भी कर रहे हो, आप लोग की रीयूनियन भी हो रही है, लेकिन आपके पार्टनर, कुछ के पार्टनर बहुत मैं देख रही हूँ अपने आप को बंद रखना, क्योंकि वो हीलिंग प्रोसेस से गुजर रहे हैं, उनकी अवेकनिंग हो रही है और आपको इस वक्त बहुत मिस कर रहे हैं, ये आपकी तरफ़ बढ़ना चाहते हैं। समझ नहीं आ रहा कि करूँ तो मैं क्या करूँ। मतलब इनके, मतलब ये कभी इन्होंने सोचा नहीं था डियर कि इनके लाइफ में इतनी उथल पुथल होगी, कभी भी इतना सीरियस नहीं हुए थे डियर जितना अब ये हो रहे हैं। आपके लिए पैशनेट, आपके लिए जुनून, आपके साथ मैरिज करना, आपके साथ पूरी लाइफ बिताना, एक फैमिली देख रहे हैं। अगर हस्बैंड वाइफ हो तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर इस रिश्ते की शुरुआत दिल से चाहते हैं, एक फैमिली के साथ पूरी लाइफ बनाना चाहते हैं। अगर बच्चे हैं तो बच्चे और फैमिली एक साथ रहना चाहते हैं। लेकिन मैंने शुरू में ही बोला कोई आसपास ऐसी एनर्जी है डियर जो उनको रोकता है और उनको मैनिपुलेट भी करता है कि ऐसा करोगी, ऐसा करोगे तो वैसा होगा, फिर लाइफ चौपट हो जाएगा, तो खुश नहीं रख सकता, नहीं रख सकती। तो ऐसे करके उनके दिमाग में कुछ ना कुछ लोग डालता है डियर, जिससे आपके पार्टनर बहुत अपसेट हो जाते हैं, खुद को रोकते हैं। लेकिन वो जैसे जैसे रात होती है इतना वो तड़पते हैं, याद करते हैं, दिल ही दिल में आपको वो मैनिफेस्ट करते हैं। लेकिन अभी भी मैं देख रहा हूँ मेरे कुछ व्यूअर्स के अंदर ब्लॉकेज है, आपकी हीलिंग नहीं हुई है बाबू, इसलिए वो एक्शन नहीं ले रहे हैं। कुछ लोग मेरे व्यूअर्स अपने आप को बहुत बैलेंस रखे हैं, ज्ञान, अपने ज्ञान को बढ़ा रहे हैं, अपनी प्रतिभा को सामने लाने की कोशिश कर रहे हैं, ला भी रहे हैं, उनके पार्टनर एक्शन लेते हुए दिखाई दे रहे हैं डियर।
आपका आत्मविश्वास बढ़ रहा है। मेरे कुछ व्यूअर्स का आत्मविश्वास बढ़ रहा है, आप स्पिरिचुअल हो रहे हो, आपकी ग्रोथ हो रही है और आपके पार्टनर ये एनर्जी पिक कर रहे हैं और बहुत ही स्टक हैं आपको लेकर, क्योंकि ये न्यू बिगिनिंग दिल से चाहते हैं, न्यू शुरुआत चाहते हैं। यूनिवर्स की प्लानिंग बहुत ही स्ट्रांग चल रही है डियर, आप लोग को ब्लेस्ड कर रहे हैं और बहुत जल्द आपके पार्टनर आपके तरफ ये फील करने वाले हैं और एक्शन लेने वाले हैं। उनका अगला कदम होगा कि वो आपके तरफ एक्शन लेंगे बहुत जल्द, बहुत जल्द। कुछ लोग की रीयूनियन है, कुछ लोग को कमिटमेंट दे सकते हैं डियर, क्योंकि कमिटमेंट अभी इसलिए नहीं दे रहे हैं क्योंकि अभी आपके पर्सन को पेरेंट्स को मनाना है, थर्ड पार्टी को रिलीज करना है, लेट गो करना है, तो कहीं ना कहीं कुछ ब्लॉकेज है, कुछ लीगल इश्यू है, कुछ फैमिली है, कुछ मैरिड है, कुछ लोग के बच्चे हैं, तो सब कुछ में थोड़ा टाइम लगेगा। आपके पार्टनर दिमाग को पूरा लगा रहे हैं और वो सोच समझकर डिसीजन लेना चाहते हैं डियर, ठीक है। सबको जस्टिस देना चाहते हैं, लेकिन पूरी लाइफ वो आपके साथ बिताना चाहते हैं। कुछ बाबू ब्लॉकेज तो है, ठीक है, अभी कर्मा क्लियर नहीं हुआ है, लेकिन बहुत जल्द आप लोग की लाइफ में परिवर्तन आ रहा है, जो बिग हैप्पी चेंजेस हैं डियर। बस आप अपने लाइफ में आगे बढ़ते रहें और खुद को यूनिवर्स को सरेंडर करें, क्योंकि यहाँ जो एनर्जी है बहुत ही निगेटिव नहीं है, यहाँ गुस्से की एनर्जी, स्टक की एनर्जी है, लेकिन आपके लिए मतलब दिल में प्यार ही प्यार है डियर। देखिए चुप हैं, शांत हैं, अपने आप में बंद हैं, लेकिन ये आपको स्पाई बहुत करते हैं, आप पर नजर रखते हैं। देखिए कभी-कभी ये पर्सन को ना शक भी होता है आप पर, लेकिन जितना आपने प्यार किया है, पैम्पर किया है ना, तो कभी-कभी शक जब होता है तो खुद को ये अपने हाथ को ये, ये चींटी काट कर कहते हैं कि नहीं नहीं, आप उनको धोखा नहीं दे सकते हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। लेकिन ये बहुत जल्द किसी के बात में आ जाते हैं डियर, ठीक है, बहुत जल्द आ जाते हैं और फिर बाद में इन्हें पछतावा हो रहा है। ये आज आपसे दूर जाकर खुश तो नहीं है, गिल्ट में है, पछतावे में है और ये न्यू शुरुआत चाहते हैं। किसी के पार्टनर मैं देख रही हूँ, आप या आपके पार्टनर कुछ उनको गिफ्ट देने की प्लानिंग कर रहे हो। ड्रेस, ड्रेस, गुलाब, ऐसी मुझे कुछ आपको मिल सकता है, या फिर आप अपने पार्टनर के लिए तैयारी कर रहे हो, या फिर गुलाब आप लोग को मिल सकता है, या फिर आपके पार्टनर को आप दे सकते हो। यहाँ ये भी रोज की एनर्जी आ रही है, ड्रेस की आ रही है। आपको जो कलर पसंद है, येलो, रेड, ब्लैक, व्हाइट, इस तरह की कुछ को ब्राउन, ग्रे, ऐसे कलर्स आप लोग को होंगे डियर। और ग्रीन बहुत स्ट्रांग है, रेड येलो बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, ग्रे कलर बहुत ही स्ट्रांग है डियर। व्हाइट कलर आपके पसंद हो सकता है, आप पसंद करते हो तो मूड बना रहे हो। आप रेड कलर में बहुत खूबसूरत दिखते हो, वे काफी रात में इमेजिन कर रहे थे आपको ऐसे पहनना है वैसे पहनना है, तो आपको इस रूप में देखना चाहते हैं आपके पर्सन।
आपको कहीं दूर ले जाना चाहते हैं, टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत प्लानिंग कर रहे हैं आपके लिए डियर। कुछ तो इनके दिल और दिमाग में बहुत सारे प्लानिंग चल रहे हैं डियर। देखिए चुप है तो कोई रीजन है डियर, ठीक है। आपको सवाल जवाब नहीं करना है, ठीक है। अगर वो आते हैं कॉल मैसेज करते हैं तो थोड़ा कंट्रोल में रहिएगा, क्योंकि एनर्जी उतार चढ़ाव की बाबू, ठीक है ना। तो बातों बातों में किसी से उतार फाइटिंग भी हो सकती है, इसलिए बहुत चुप, आप तो सब जान रहे हो, एनर्जी देख रहे हो, तो खुद पर कंट्रोल करना सीखो और गाइडेंस को फॉलो करो, है ना। मुझे ये एनर्जी जेमिनाई एक्वेरियस पाइसेस की लग रही है डियर, ठीक है। Gemini, Aquarius, Libra, Pisces, Taurus, Leo, Virgo, Capricorn, ये मुझे दिख रहे हैं डियर। दिल दिया गल्ला, दिल दिया गल्ला, अरे आपके साथ हनीमून मनाना चाहते हैं, कोई नेचर में ले जाना, कहीं अकेले में टाइम स्पेंड करना। आपके पार्टनर आपको छोड़ने वाले नहीं है डियर, जिनकी रीयूनियन हो रही है, आपको बाहों में लेकर हक कर कर बहुत प्यार करने वाले हैं, ऐसी एनर्जी है डियर। दो दिल मिल रहे हैं मगर चुप के चुप के, डियर आपसे प्यार करना चाहते हैं। देखिए हैवी एनर्जी के साथ साथ बहुत ही अट्रैक्शन भी है। सुबह उठते ही आपके पार्टनर का कॉल आया है, आने वाला है डियर। आज पूरे दिन बहुत लोगों का कॉल मैसेज आएगा डियर, ठीक है, लेकिन एनर्जी में थोड़ा उतार चढ़ाव है डियर, ठीक है। कभी भी गुस्सा, कभी भी प्यार, कभी अट्रैक्शन, कभी बहुत ज्यादा आपके लिए पैशनेट होना, ऐसी एनर्जी रहेगी। लेकिन आ तो रहे चेंजेस, अच्छे चेंजेस आ रहे हैं डियर, ठीक है। वो कहना चाहते हैं तुम मेरे शरीर का हाफ हिस्सा हो, आप उनके काउंटर पार्ट हो डियर, ठीक है। तुमसे मुझे खुशी मिलती है, पीस मिलती है, शांति मिलती है, तुम मेरी दुनिया हो, तुम मेरा वर्ल्ड हो। बहुत पैशनेट है, बहुत लव है डियर। कॉल मैसेज आ रहा है, रीयूनियन के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, ट्रैवल की है और थोड़ा सा आपके पार्टनर प्लानिंग कर रहे हैं लॉन्ग ड्राइव पर, हनीमून की भी प्लानिंग मुझे दिख रही है। ऐसा हो डियर तो मेरे कमेंट में लिखना है ना। हम्म, तो आप मनपसंद ड्रेस पहन रहे हो, आपके पार्टनर डे हो सकता है गिफ्ट दे डियर, या फिर आप प्लानिंग कर रहे हो। आपकी एनर्जी में थोड़ा उतार चढ़ाव डियर। आप आज खुश भी हो, इंतजार भी कर रहे हो, मैनिफेस्ट भी कर रहे हो, बैलेंस कर रहे हो, खुद को बैलेंस करते हुए यूनिवर्स को खुद को सरेंडर कर दिया है और लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। आपका विश्वास बढ़ रहा है डियर, आपकी ग्रोथ हो रही है। सो गॉड ब्लेस यू। तो आपके पार्टनर आपके लिए बहुत पैशनेट हो रहे हैं, रीयूनियन के चांसेस बहुत दिख रहे हैं, लेकिन वो एनर्जी में उतार चढ़ाव है क्योंकि किसी के पार्टनर अवेकनिंग से गुजर रहे हैं, कुछ लोग गुस्से या नाराजगी में है, लेकिन आपको वो मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आपको कहीं दूर ले जाना चाहते हैं।
तुम मुझे पूरा करती हो, आपको बहुत बाहों में लेना चाहते हैं, हनीमून की एनर्जी है, बहुत पैशनेट है, अट्रैक्शन बहुत है। यहाँ कोई कलर्स के ड्रेस होते हैं, आपको उनको उन उनको या आप एक दूसरे को कुछ ड्रेस में ऐसे देखो जो एक दूसरे को फील कर रहे हो। पूरी रात आपको इमेजिन किया है, प्लानिंग की है और आज आप लोग का कॉल मैसेज रिसीव होगा। कुछ लोग हो सकता है टेम्पल की प्लानिंग है, टेम्पल जा सकते हो, ठीक है, ऐसी भी एनर्जी है। लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर पूरी रात पास्ट में बहुत सोच रहे थे, इमेजिन कर रहे थे और अचानक से उनकी एनर्जी हाई हुई और ये आपकी तरफ एक्शन लेने वाले हैं डियर। तो दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके। <clears throat> देखिए डियर, दो दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके। फीलिंग्स तो बहुत है डियर, लेकिन कंट्रोल भी करते हैं, इमेजिन भी करते हैं, प्यार भी करना चाहते हैं, खुद को बदलते भी नहीं है। बस आप और आप चाहिए, आप उनकी वर्ल्ड हो। लेकिन ये आ रहे हैं डियर आपके तरफ, ठीक है डियर। कुछ का कॉल मैसेज आ रहा है, कुछ लोग की बात हो रही है, मुलाकात हो रही है, कुछ लोग प्लानिंग कर रहे हैं, कुछ लोग की रियूनियन हो रही है, कुछ लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं। तो आज की एनर्जी मिली जुली है, लेकिन जो भी है बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी है। तो आप लोग खुश हो जाइए, आप उनके शरीर का एक हिस्सा हो, आप उनको पीस और शांति देते हो और ये कहते हैं कि तुम मुझे पूरा करती हो। आपके पार्टनर आपसे बोलना चाहते हैं, इसमें से ज्यादा नहीं डियर, बस दो से तीन मैं देखती हूँ कि क्या निकल कर आता है आपके लिए आपके पार्टनर का मैसेज। देखिए डियर, मीडिया, सोशल मीडिया पे आपको पार्टनर बहुत ज्यादा स्पाइक कर रहे हैं, रात में पूरी तरह स्पाइक कर रहे थे। मैंने बोला ना, आप वो हाफ, उनको, उनके शरीर का आप हाफ हो, हिस्सा हो, वो समझते हैं, इसलिए you are my soulmate. उन्हें एहसास होता है कि आप एक शरीर का, उनके शरीर का हाफ अंग हो, तो सोलमेट की एनर्जी आई, आप उनके सोलमेट हो, ये ऐसा सोचते हैं। एक और निकालना चाहूंगी, एंजल्स गाइड कीजिएगा मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स। हम्म, देखिए dear, I am sorry, please forgive me, I love you and thank you. तो आपके पार्टनर देखिए क्या एनर्जी निकल कर आई है, सोशल मीडिया पे स्पाइक कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हो, आप उनके शरीर का आप हाफ हिस्सा हो, तो यहाँ सोलमेट की एनर्जी आई और ये आपसे सॉरी बोलना चाहते हैं, आप उन्हें माफ कर दो, वो आपसे प्यार करते हैं, thank you बोलते हैं और वो आपकी तरफ बढ़ भी रहे हैं। ये एनर्जी आपके पार्टनर की आ रही है डियर। तो चलिए, वीडियो कैसी लगी? तो अच्छे से रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, लाइफ में आगे बढ़ते रहिए, अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाते जाइए और हार नहीं मानना है, लाइफ में जीना है, आगे बढ़ते जाना है। हम हर कुछ पा सकते हैं, हर कुछ जीत सकते हैं, चाहे वो रिलेशनशिप हो, अगर पार्टनर हो, या फिर करियर हो, या जॉब हो, फाइनेंस हो, अबंडेंस हो, हम हर कुछ पा सकते हैं अगर हम में विल पावर है। अगर आप यहाँ तक पहुँच गए हो तो आप समझ जाओ कि आपको डिवाइन ने यहाँ भेजा है और कहीं ना कहीं कुछ खास करने के लिए भेजा है। आपकी अहमियत बस अब होने वाली है, आपकी कदर बढ़ने वाली है। आपका नेम फेम, हम सबका नेम जुड़ चुका है गॉड के सामने, तो दुनिया के सामने भी आना है। तो बस मैं यही आपको मोटिवेट करना चाहूँगी कि हारना नहीं है, जीत कर दिखाना है, चाहे वो कोई भी मंजिल हो, मुझे पाना है। ठीक है डियर। सो वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबाइएगा dear. So God bless you, thank you. मुझसे पर्सनल सेशन लेना हो डियर तो मेरे ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कीजिए। ईमेल आईडी मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होते हैं और सेशन के चार्ज होते हैं डियर। ठीक है, तो चलिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much.